हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को Premium Waiver Benefit Rider के बारे में बताने वाला हूं। आप में से काफ़ी सारे लोग इसे PWB rider के नाम से भी जानते होंगे। PWB rider एक एडिशनल बेनिफिट होता है जो आप अपने बच्चों की इंश्योरेंस पॉलिसी में ऐड करा सकते हैं। आइए पहले एक एग्जाम्पल की मदद से जान लेते हैं कि PWB rider की ज़रूरत क्यों होती है और इसका क्या बेनिफिट होता है। उसके बाद हम इस राइडर की और भी डिटेल्स जानेंगे। तो एग्जाम्पल समझने के लिए मान लेते हैं आपके जो बच्चे की उम्र है वो जीरो साल की है और उसके लिए आप एक इंश्योरेंस प्लान लेना चाहते हैं और मान लेते हैं जो प्रपोजर है उसकी एज पैंतीस साल की है। प्रपोजर यहाँ पर मदर भी हो सकती हैं या फादर भी हो सकते हैं। यहाँ पर हम मान के चलते हैं जो प्रपोजर हैं वो बच्चे के फादर हैं और उनकी उम्र 35 साल की है। उसके बाद यहाँ पर हम मान के चलते हैं जो सम एश्योर्ड का अमाउंट है वो 5 लाख रुपए का है, यानी कि 5 लाख रुपए का बीमा आप इसमें लेना चाहते हैं। और अगर हम प्लान की बात करें तो मान के चलते हैं आप इसमें जीवन उमंग प्लान लेना चाहते हैं जिसकी प्रीमियम पेइंग टर्म आप 30 साल की ले लेते हैं, यानी कि इसमें आपको 30 साल पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी है। तो आइए एक बार जान लेते हैं कि अगर हम PWB rider नहीं लेते हैं तो हमारी पॉलिसी किस तरह से काम करती है। तो यहाँ पर जैसे कि हमने देखा बच्चे की एज जीरो साल की हो चुकी है, तो यहाँ पर आपकी पॉलिसी शुरू हो जाती है। तो उसके बाद जैसे कि हमने देखा जो आपकी प्रीमियम पेइंग टर्म है वो तीस साल की है, तो आपको आपके बच्चे की पॉलिसी में आने वाले तीस सालों के लिए पॉलिसी के प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। उसके बाद जब पॉलिसी के तीस साल पूरे हो जाएगी, यानी कि आपके बच्चे की उम्र तीस साल की हो जाएगी, उसके बाद जो भी पॉलिसी के Benefits हैं वो आपके बच्चे को मिल जाते हैं। ये हमने बात तब की है जब बच्चे के फादर के साथ कोई भी दुर्घटना नहीं होती है या बच्चे के साथ भी कोई दुर्घटना नहीं होती है। आइए अब मान के चलते हैं कि अगर बच्चे के फादर के साथ जो कि प्रपोजर है उसके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो उस केस में क्या होगा। ये बात हम तब कर रहे हैं जब आपने पॉलिसी में प्रीमियम वेवर बेनिफिट नहीं लिया है। तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं पॉलिसी के पाँच साल होने के बाद बच्चे के फादर की डेथ हो जाती है, तो यहाँ पर बच्चे के फादर की डेथ होने के बाद भी पॉलिसी में प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी अगर आपने प्रीमियम वेवर बेनिफिट नहीं लिया है। चाहे बच्चे की मदर उस प्रीमियम को पे करें, चाहे उसको रिलेटिव पे करें, किसी ना किसी को एलआईसी पॉलिसी को चलाने के लिए प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। अगर यहाँ पर जो अर्निंग पर्सन है वो प्रपोजर ही है तो यहाँ पर जो बच्चे की पॉलिसी है वो बंद हो जाती है और जो बच्चे की फाइनेंशियल प्लानिंग आपने की थी वो भी यहाँ पर ब्रेक हो जाती है। तो इसी सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए PWB rider introduce किया गया था। आइए अब जान लेते हैं कि अगर आप इसी प्लान में PWB rider ले लेते हैं तो किस तरह के बेनिफिट आपको मिलते हैं। तो यहाँ पर इसी प्लान में आपने PWB rider ले लिया है और फादर की डेथ हो जाती है तो आने वाले समय के जो भी प्रीमियम हैं वो यहाँ पर माफ़ कर दिए जाते हैं, यानी कि जो पॉलिसी के प्रीमियम हैं आने वाले समय के वो पे नहीं करने होंगे और जो आपकी पॉलिसी है वो चलती रहेगी।
जो भी बच्चे को मैच्योरिटी के बेनिफिट मिलने थे वो भी बच्चे को मिलेंगे। तो यहाँ पर हम इस बेनिफिट की बात करते हैं तो जब भी फादर की डेथ हो जाती है उसके बाद जब तक बच्चा 25 साल का होता है तब तक के प्रीमियम यहाँ पर आपको पे नहीं करने हैं या आपके किसी रिलेटिव को भी पे नहीं करने हैं और जो पॉलिसी है वो आपकी चलती रहेगी। तो उसके बाद जब बच्चा 25 साल का हो जाएगा तो आने वाले समय की जो भी प्रीमियम है वो बच्चे को खुद से पे करनी होगी। तो हमारे केस में देखते हैं तो 25 साल तक का प्रीमियम यहाँ पर वेव हो जाएगा और उसके बाद बाकी के जो बचे 5 साल हैं उनमें बच्चा प्रीमियम पे करेगा और अपनी पॉलिसी को चला सकता है। यहाँ पर 25 साल की एज इसीलिए दी गई है क्योंकि 25 साल तक कोई बच्चा अर्निंग करना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल में देखते हैं तो 20 सालों का जो प्रीमियम है वो इस बच्चे को खुद से पे नहीं करना होगा। तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि आपके ना रहने के बाद भी जो बच्चे की इंश्योरेंस पॉलिसी है वो चलती रहे और किसी को उसका इंश्योरेंस प्रीमियम पे ना करना पड़े तो आप अपने बच्चे की पॉलिसी में PWB rider ज़रूर ऐड कराएं। आप इस बेनिफिट को पॉलिसी लेते समय अपने बच्चे की पॉलिसी में ऐड करा सकते हैं। अगर आपने पॉलिसी लेते समय इस बेनिफिट को ऐड नहीं कराया है तो बाद में भी आप इस बेनिफिट को अपने बच्चे की पॉलिसी में ऐड करा सकते हैं। इसकी एक कंडीशन ये है कि कम से कम पाँच साल की प्रीमियम पेइंग टर्म आपकी बची होनी चाहिए, यानी कि कम से कम पाँच साल के लिए आप Premium Waiver Benefit Rider को ले सकते हैं। ये जो Premium Waiver Benefit Rider है इसको लेने के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करना होता है। जो एक्स्ट्रा प्रीमियम है इसका वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर अलग-अलग एज ग्रुप के अकॉर्डिंग अलग-अलग प्रीमियम रेट्स दिए हुए हैं। तो जो भी आपका एज ग्रुप है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे प्रीमियम कैलकुलेट कर सकते हैं। ये जो Premium Waiver Benefit Rider का प्रीमियम है वो प्रपोजर की एज और जो पॉलिसी का प्रीमियम है उस पर डिपेंड करता है। तो उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर जो चार्ज है इसके वो कैलकुलेट कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं कौन-कौन से ऐसे इंश्योरेंस प्लान हैं जिनमें आप प्रीमियम वेवर बेनिफिट ये ले सकते हैं। तो अगर हम एलआईसी की बात करते हैं तो plan number 914 new endowment plan, plan number 932, plan number 934, plan number 936 और उसके बाद प्लान जीवन उमंग, बीमा श्री और बीमा ज्योति, इन सभी प्लान्स में आप प्रीमियम वेवर बेनिफिट ले सकते हैं। और अगर हम पहले की बात करते हैं तो जो पहले इंश्योरेंस प्लान थे, प्लान नंबर 832, प्लान नंबर 834 और प्लान नंबर 848, तो उनमें भी आप अपने Premium Waiver Benefit Rider को ऐड करा सकते हैं। इसमें भी आपको यही कंडीशन अप्लीकेबल होगी कि कम से कम आपको 5 साल का Premium Waiver Benefit Rider लेना होगा। या हम कह सकते हैं कि जो आपकी पीपीटी है, प्रीमियम पेइंग टर्म, वो 5 साल की आउटस्टैंडिंग हो। तो अगर आपके पहले जो इंश्योरेंस प्लान है उनमें PWB rider नहीं लिया है तो उनमें भी आप इसे ऐड करा सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं कि जो प्रपोजर है उसकी मिनिमम और मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए ताकि वो अपने बच्चे की इंश्योरेंस पॉलिसी में इस राइडर को ले सकें। तो यहाँ पर जो भी प्रपोजर होता है उसकी कम से कम उम्र 18 साल की होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 55 साल की उम्र होनी चाहिए। अगर प्रपोजर की उम्र 55 साल से ज़्यादा की है तो वो अपने बच्चे की पॉलिसी में Premium Waiver Benefit Rider को नहीं ले पाएगी। ये जो Premium Waiver Benefit Rider है, इसमें एलआईसी की तरफ से टाइम टू टाइम चेंजेस होते रहते हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पर 31 जनवरी 2020 की, तो उस नोटिफिकेशन के हिसाब से आपको ये सभी बेनिफिट मिलने वाले हैं। इस राइडर के बारे में अगर आप डिटेल इंफॉर्मेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ फाइल का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इस इंफॉर्मेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको PWB rider की सारी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये इंफॉर्मेशन पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसी ही इंफॉर्मेशन आप फ्यूचर में चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।